तो चलिए गाइस, black widow के फाइनल ट्रेलर के breakdown का सेकंड पार्ट आज हम करने वाले हैं।
लेकिन सबसे पहले कीजिए आप सब्सक्राइब और दबाइए बेल आइकन ताकि आप कुछ भी मिस ना करें।
तो गाइस जैसे कि आप सबको पता है कि black widow के फाइनल ट्रेलर का breakdown का पार्ट वन हमने अगले वीडियो में किया था और इस वीडियो में हम बाकी बचे हुए ट्रेलर का breakdown करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
You won't win. I've always found it best not to look into the past.
तो इस वीडियो के स्टार्टिंग में हमने देखा कि नताशा की माँ मेलिना जो है वो किसी घर के किचन में नताशा के साथ होती है और किचन के एक सिंपल से कपबोर्ड के पीछे से एक सीक्रेट दरवाजा खोलती है। ये चीज क्लियरली दिखाता है कि नताशा की ये फैमिली अभी एक सोसाइटी में रहती है, जिस सोसाइटी को नताशा की फैमिली के बैकग्राउंड के बारे में कुछ भी पता नहीं है। इसीलिए तो इसी ट्रेलर में आपने देखा था कि नताशा की बहन लोगों को यह कहती है कि उसकी बहन अमेरिका शिफ्ट हो गई है वगैरह वगैरह वगैरह, और इसलिए तो इस घर में नताशा की माँ ने किचन में अपना जासूसी अड्डा छुपा के रखा है। तो अभी थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा है कि नताशा का फैमिली इतने टाइम से कहाँ पे था। नताशा की माँ और बहन अपनी हिस्ट्री छुपा के किसी सोसाइटी में इस घर में रहने आ गए होंगे और नताशा का बाप जो कि रेड गार्डियन है शायद इतने सालों से जेल में था। अभी नेक्स्ट सीन में हमको रेड गार्डियन और taskmaster के बीच का फाइट दिखाई देता है। तो गाइस, जैसे कि हम सबको पता है taskmaster देख देख के सबके मुंह सीख लेता था और कॉमिक के हिसाब से उसके पास सारे एवेंजर्स की पावर्स थी। तो अभी नेक्स्ट सीन में उसी चीज का एक रेफरेंस हमको देखने को मिलेगा। यहाँ रेड गार्डियन और taskmaster के बीच की फाइट दिखाई है जिसमें वो ब्लैक पैंथर का मूव करता है और दूसरा स्पाइडरमैन का स्टंट भी करता है। याहू! तो अभी हमारे सामने यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि उसने ब्लैक पैंथर के मूव्स कहाँ से सीख लिए। अगर हम उसकी रेड रूम की लड़कियों को ध्यान से देखें तो पता चलेगा कि सारी कंट्री या फिर सारे रीजन से एक एक लड़की उठाई हो, ऐसा हमको दिख रहा है। क्या पता शायद इसमें से कोई वकांडा से भी हो। अबे हाँ देखिए लड़की वकांडा वाली ही लग रही है। खैर जो भी हो, इस पूरे वीडियो के बैकग्राउंड में नताशा की माँ नताशा को डिमोटिवेट ही कर रही है। वो कह रही है कि तू जीत नहीं पाएगी और अपने पास्ट को भूल जाना ही समझदारी है। तो अब देखते हैं आगे।
Okay, you got a plan or shall I just stay duck and cover?
Yeah, my plan was to drive us away.
Well, your plan sucks.
Okay okay, तो स्टार्टिंग में हमको एक सीन दिखने को मिलता है जहां रेड रूम की दो लड़कियां नताशा और येलेना के पीछे पड़ी है। अबे तेरे को कैसे पता ये रेड रूम की लड़कियां हैं? अबे खजूर, उनका कॉस्ट्यूम और उनके हाथों पे black widow वाला ब्रेसलेट नहीं दिख रहा है क्या? उसके बाद कुछ ऐसा दिखता है जो पूरे एमसीयू में हमने कभी भी नहीं देखा। नताशा को पूरी हिस्ट्री में कोई ऐसा मिला है जो उसको सुनाता है कि साली तेरे को कुछ आता नहीं है। येलेना नताशा को यह बोलती है कि साली तेरे पास कोई प्लान है या फिर गोलियों से बचने के लिए मैं नीचे घुस जाऊं। और उसके आंसर में बेचारी हमारी नताशा उसको कंफ्यूजन में जवाब देती है कि मेरा प्लान तो यहाँ से तुमको दूर ले जाने के लिए था, लेकिन ये लोग पीछे ही पड़ गए। अभी शायद येलेना अपना जलवा दिखाने वाली होती है कि उतने में पीछे से आ जाता है हमारा भैया taskmaster. Captain America, Black Panther और स्पाइडरमैन की कॉपी करने के बाद इस सीन में taskmaster कॉपी करता है नताशा के बेस्ट फ्रेंड हॉकाई की या फिर महाभारत के अर्जुन की। जय हनुमान। taskmaster का एरो देखने से लगता है शायद ये वही एरो है जिसने नताशा की गाड़ी का बम कर दिया था, और इधर भी शायद वो उसी एरो से नताशा और येलेना की गाड़ी की चिड़िया बना के उड़ा देता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
At some point, we all have to choose between what the world wants you to be and who you are.
I made my choice. I'm done running.
तो पहले सीन में हमको दिखता है कि हमारी नताशा रेड रूम की लड़कियों के साथ फाइट कर रही है। ये रेड लाइट शायद कोई टेक्नोलॉजी है जिससे वो लड़कियों के दिमाग पे काबू रखते होंगे और इसीलिए इस रूम का नाम रेड रूम हुआ होगा। उसके बाद वाले सीन में लगता है कि एलेक्सी को दोनों तरफ़ से किसी सोल्जर्स ने घेर के रखा है। लगता है शायद ये इस सीन से पहले का सीन है जहाँ एलेक्सी सारे सोल्जर्स को पीट के जेल का दरवाज़ा तोड़ के बाहर निकलेगा। अभी उसके बाद वाले सीन में हमारा भैया taskmaster नताशा के सामने आ जाता है और यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि नताशा की कैसी फट रही है। अभी ये कौन है? अबे तू घंटा फ़ैन है Marvel का। यह थंडरबोल्ट रॉस और इनका character the Incredible Hulk, Captain America Civil War और एवेंजर्स एंड गेम इन तीन मूवीज़ में था। captain america सिविल वॉर का ये डायलॉग तो आप सबको याद ही होगा।
हाँ, पाँच साल पहले मुझे दिल का दौरा पड़ा। गोल्फ खेल रहा था और खेलते खेलते वहीं गिर पड़ा।
तो शायद ये सीन उसी टाइम का है जिस टाइम पे उसको हार्ट अटैक आया था और उसका रिकवरी पीरियड चल रहा था, इसलिए उसके हाथ में यहाँ पे स्टिक है। अबे खजूर, अब तेरे से एक गलती हो रही है। captain america सिविल वॉर 2016 में आया था, उससे पाँच साल पहले मतलब 2011 में वो ऐसा दिखता था और 2008 में इनक्रेडिबल हल्क में वो इतना बूढ़ा कैसे दिखता था? कुछ तो लॉजिक लगाओ। अबे खजूर के छिलके, इसके लिए भी मेरे पास एक थियरी है। अगर आपको कॉमिक की स्टोरी पता हो तो थंडरबोल्ट रोज की एक दूसरी पहचान भी थी और वो थी रेड हल्क। आप सबको पता ही होगा कि इनक्रेडिबल हल्क में रॉस के पास वो सीरम था जिससे ब्रूस बैनर हल्क बन गया था और इसी सीरम की मदद से रॉस ने एबोमिनेशन बनाया था। अगर आप कॉमिक की माने तो रॉस ने इस सीरम का एक्सपेरिमेंट अपने ऊपर भी किया था, तो क्या पता हार्ट अटैक से ठीक होने के लिए उसने उस सीरम का एक्सपेरिमेंट अपने ऊपर 2011 के आसपास में कहीं किया हो और वो रेड हल्क तो नहीं बना लेकिन उसका बूढ़ापा थोड़े टाइम के लिए चला गया हो। अब यहाँ पे एक और चीज हमको पता चली है, ये मशीन गन चलाते हुए सोल्जर के हाथ पे आपको एक बैज दिखेगा, ये और कुछ नहीं बल्कि रशियन फ्लैग है। अब यहाँ नताशा जो बर्फ में फाइट करती है वो सोल्जर, और ये तबाही मचेली साइड पे जो सोल्जर्स आ जाते हैं उन सब सोल्जर्स ने ऐसा सेम टू यूनिफॉर्म पहना है, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि शायद ये सारे लोकेशन रशिया के हो। अब इस सीन्स के बैकग्राउंड में नताशा हमको एक फिलोसॉफिकल बात बताती है। जीवन में कभी ना कभी एक ऐसा मुकाम आता है जब दुनिया हमको क्या बनाना चाहती है और हकीकत में हम क्या है उन दोनों में से एक को हमको पसंद करना पड़ता है। और मैंने अपना ऑप्शन पसंद कर लिया है, मैं भागते भागते थक गई हूँ। मतलब वो ये कहना चाहती है कि अब दुनिया उसको जो बनाती है वो नहीं बल्कि हकीकत में वो जो है वो बनेगी। जैसे कि हम सबको पता है कि वो अपने पास्ट में की हुई गलतियों से पीछा छुड़ाने की कोशिश कर रही होती
मेरे ऊपर जो दाग लगे हैं उन्हें मैं मिटाना चाहती हूँ।
है, लेकिन अब वो ये कहना चाहती है कि वो उनका सामना करने के लिए कैपेबल हो चुकी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
Here's what's gonna happen.
Natasha, don't slouch.
I'm not slouching.
You're going to get a back hunch.
Mm, listen to your mother.
Oh my God, this.
Up, up, listen.
All right, enough. All of you.
I didn't say anything. That's not fair.
अभी इस सीन में पड़े इक्विपमेंट्स को देख के क्या आपको नहीं लगता कि ये किसी हॉस्पिटल का सीन है और इसमें ब्लास्ट होके आग लगने वाली है? क्या आपको कुछ याद आया?
क्या तुम इतने सारे दाग मिटा पाओगी? ट्रैकॉफ की बेटी, साओ पाउलो, वो अस्पताल की आग। बार्टन ने हमें सब कुछ बता दिया है।
क्या पता लोकी इसी आग के बारे में बात कर रहा था। तो इसका मतलब यह हुआ कि इस मूवी में एक स्टोरी की टाइमलाइन नताशा ने एवेंजर्स ज्वाइन किया उससे पहले की भी हो, और इसीलिए तो शायद ये हॉस्पिटल के इक्विपमेंट्स कुछ ज्यादा ही ओल्ड फैशन लग रहे हैं। नेक्स्ट सीन में एलेक्सी हेलीकॉप्टर में खड़े खड़े दिखा देता है कि वही है captain america का रशियन वर्जन। उसके बाद वाले सीन में इस बर्फ वाली साइट में हेलीकॉप्टर के दरवाजे पे बैठे बैठे येलेना इस रशिया के केजीबी के अड्डे का एक टावर उड़ा देती है। उसी हेलीकॉप्टर की पायलट सीट पे बैठे बैठे येलेना दूसरी येलेना के शॉट को अप्रिशिएट करती है। अबे ये क्या प्लास्टिक सर्जरी? अबे येलेना को नताशा बनाया था या नताशा को येलेना? बस साला बहुत कंफ्यूज करता है ये ट्रेलर। उसके बाद नताशा और हमारा भैया taskmaster आसमान से गिर रहे हैं और उसके साथ ये कचरा क्या गिर रहा है? शायद हेली कैरियर और ये शायद रेट्रो रिफ्लेक्टिव पैनल्स, और शायद लगता है ये सब मलबा यहाँ गिरा है जिसको हम शुरू से बुलाते हैं तबाही मचेली साइट। अभी नेक्स्ट सीन में नताशा बेचारी उसके परिवार को कुछ बताने वाली होती है और उसकी बड़वी माँ।
तो अब ऐसा होगा कि मैं सीधी तो बैठी हूँ।
नताशा सीधे बैठो। तुम्हारी गर्दन झुकी हुई है।
नताशा तुम्हारी माँ का कहा सुनो, सीधे सीधे बैठो।
तुम सबको हर बात में मेरे को टोकना ही होता है।
मैं तो चुपचाप बैठी हूँ।
तो यह पारिवारिक बातों के बारे में भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा घंटा। तो गाइज ये था black widow के फाइनल ट्रेलर का breakdown. आशा रखते हैं कि आप सबको हमारा कंटेंट पसंद आया होगा। हमारे कोई भी अपकमिंग वीडियोस को मिस ना करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए और हमको बताइए कि आपको हमारे चैनल में और क्या-क्या देखना है। धन्यवाद।